नमस्कार, श्वागत है आपका भारत टीवी में आजकर हर ब्यक्ति बढ़े हुए पेट से परिशान है पेट ही नहीं, आजकर बढ़ती हुई कमर भी लोगों के लिए समस्या बनती जा रही है क्या मर्द, क्या औरत, क्या लड़का, क्या लड़की, क्या भुजुर हर लोग बढ़ती हुई कमर और बढ़ती हुई तोंद से परिशान है कम उम्र में ही लोगों का तोंद निकल जाता है जिससे उनकी अच्छी खासी सरीर बेडोल हो जाती है लड़कों की परिशानी ये है कि पेट निकलने के बाद लड़किया उनको कम दिखती है और एट्रेक्शन कम हो जाता है लड़कों की परिशानी ये है कि उनका तोंद या कमर बढ़ने से ड्रेस उनके उपर फिट नहीं होती है अधेर उम्र के लोगों की या 30 से जादे उम्र के लोगों की परिशानी ये है कि पेट निकलने और कमर बढ़ जाने से वह और जादे बुजुर्ग लगते तो ये प्रहसानी हर एक उम्र के लोगों की है लेकिन यदि आपका भी कमर कमर के जिगा कमरा हो रहा है तो आपके लिए समाधान है आप बढ़ते हुए कमर को रोकने के लिए कमरा से कमर बनाने के करिए और तूंत से एक फिट सरीर बनाने के लिए थोड़े से उपाय करिए और फिट हो जाई कमरा से कमर का बनना बहुत जरूरी है सबसे पहले आपको करनी है आपकी आदत में सुधार एक आदत ऐसे है जिसे सब लोग जानते हैं लेकिन सुधार नहीं कर पाते वह है जब बहुत ही जरूरी है इसको आपको तुरंत ही लागु करना है यदि कर रहा है तो किसी भी तरीके इसकी बाकी चीजे आपको फाइदा कम करते हैं आपको कोई भी पेट से संबंदिस शिकायत है तो उसको भी दूर करना जरूरी होगा इसके अलावा वजन घट आने के लोग जिम में घंटो पसीना भाते हैं तेकिन बाकी का दिन भर और बाकी की पूरी रात के उनकी लाइफ स्टाइल बिल्कुल अलग है हम जिम में गंटे पसीना बारते हैं तुरंत आके बेट पे बैठ जाते हैं सो जाते हैं खाना खाने के बाद टहलते नहीं है तो जिम जाना बेकार हो गया तो जिम यदि नहीं भी जा रहा है तो हमें अपने डाइट को बैलेंस करनी है यानि कि बहुत जादे खाना नहीं खान पानी में यदि आप नीभू मिला ले तो और अच्छा और यदि सुबह उटके आप आवला और एलोवरे का जूस पी रहे हैं तो अती अच्छा इसके अलावा और भी उपाए हैं जो हम आपको बताने जा रहे हैं ओट मील और अखरोट के कंबनेशन से सरीर को बैलेस्ट नूट्रिसियन मिलता है ओट मेल जहां फाइबर का अच्छा श्रोत माना जाता है वहीं अखरोट में फाइबर के साथ साथ फैट और प्रोटीन की अच्छी मात्रा होती है वेट मैनेजमेंट के लिए यह बहुत ही अच्छा कंबनेशन माना जाता है पीनट और केला पीनट बटर के साथ केला खाने से हमारे शरीर को धेल सारे पोसक तत्त मिलते हैं या गुट काप्स, हेल्धी फैट और प्रोटीन का अच्छा शोत माना जाता है जो लोग तेजी से वजन कम करने की इच्छा रखते हैं उनको एक बार ये कंबिनेशन जरूर ट्राई करना चाहिए यागर्ट और बैरीज, इस स्टडी में यह बात साबित हो चुकी है कि यागर्ट तेजी से वजन घटाने का काम करता है क्योंकि इसमें कैलशियम, बिटामिन डी, प्रोटीन और अमिनुए असिड का कॉमिनेशन पाया जाता है जिसका प्रियूग करके आप तेजी से अपन वजन घटा सकते हैं, अंडा और सिंबला मिर्च, प्रोटीन का राजा अंडा हमारे मेटावालिजम का बुस्ट करने का काम करता है, बिटामिन सी युक सिंबला मिर्च के साथ अंडा खाने से सिर्फ हमारी भूक लंबे समय तक शांत रहती है, बलकि शरीर में जमा फैट भ अप से हमारे सरकीर को बहुत एनरजी मिलती है, वजन घटाने वारे लोगों के लिए इन दो चीजों का कमिनेशन बहुत अच्छा है, मगर एक बात जानना है कि दाल चाओं का सेवन रात को बहुत ही कम करना है, ब्रोकली और मांस, गोस्त या मचली से हमारे शरीर को कम करते हैं, ग्रीन टी और लेमन टी, ग्रीन टी मेटापॉलिजम को बढ़ाता है, ग्रीन टी आपको पीना है, सुबक ग्रीन टी का सेवन करिए और खाना खाने के बाद ग्रीन टी के सेवन को अपनी आदद बनाए, इस आपका वजन तेजी से घटेगा, इसके अलावां व सरीर को एक्टिव रखना है पचादिय देर तक एक साथ नहीं बैठना है बीच में हलका हलका टहलते रहना है तो इन सारी चीव से आप अपने कमरा को कमर बना सकते हैं और यदि हो सके तो सबसे आसान काम है साइक्लिंग करिए आप यह क्या 2-3 किलो मिटर कम से कम पर दे साइक चलाने के आदर डालिए जिससे आप फिट भी रहेंगे मांग पेसियां भी मजूद रहेंगी और आपकी तोद और कमर भी कम होगी